Hi everyone and welcome to captain so यार मैंने बहुत से बच्चों को देखा है, आप गूगल पे सर्च करते हो कि सर दिल्ली यूनिवर्सिटी से अगर मुझे बीएससी इन मैथ्स करनी है तो उसकी क्या Eligibility है। सेम फिर आप दूसरी जगह गूगल करके देखते हो कि सर अगर मुझे जो है B Com honours Banaras Hindu university से करना है तो उसकी क्या Eligibility है। ये वीडियो बहुत कम शब्दों के अंदर टू द पॉइंट आपको निकालना सिखा दूँगा कि कैसे आप Eligibility चेक करोगे, क्योंकि ऐसे तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं। क्या गूगल ही करते रहोगे? क्या यूट्यूब पर जो है हर एक कोर्स के लिए अलग अलग वीडियोस देखते रहोगे? क्या इतना समय आपके पास है? नहीं। और लोग तो आजकल कर क्या रहे हैं, लंबी लंबी जो है छोटी छोटी सी इंफॉर्मेशन के ऊपर लंबी लंबी घंटों घंटों लाइव स्ट्रीम चल रही है। तो मेरे भाई समय बचाओ। और मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ, आपका CUET से रिलेटेड जो भी कैसा भी डाउट होगा ना, मैं पर्सनली कनेक्टेड हूँ भाई। एक टेलीग्राम ग्रुप हमने बनाया हुआ है Entrance ki Mehfil करके, मैं वहाँ पे पर्सनली कनेक्टेड हूँ। बहुत से बच्चे वहाँ पे जो है डेली अपने डाउट्स मेरे से क्लियर करते हैं। यकीन मानो आप लोगों का हर एक क्वेरी का जवाब इस वाले चैनल के ऊपर आ रहा होगा, ये मेरा वादा है आप लोगों से। तो यार देखो, मैं आज ना ये मांजरा ही बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ, ये कलेश ही खत्म कर देता हूँ। आप लोगों को अब इधर उधर जाकर जो है सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल टू द पॉइंट आपको खुद पता चल जाएगा कि ये जो कोर्स मैं इस यूनिवर्सिटी से करना चाहता हूँ इसकी Eligibility क्या है। यार देखो, मैंने खोला क्या है, मैंने नॉर्मल हमारी जो CUET वाली वेबसाइट है मैंने उसको खोला है। वेबसाइट का मैं आपको नाम बता देता हूँ, exams dot N C A dot A C dot in, ठीक है। आप जब इस पर आओगे तो यहाँ पे देखो एन टी ए क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स लेती है, हमें मतलब किससे है, कॉमन यूनिवर्सिटी Entrance टेस्ट, हमें इससे मतलब है। ये हमने पोर्टल खोल दिया। यहाँ पर अगर आप ऊपर देखोगे मेरे भाई तो यहाँ पे होम है, फिर इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, इंपॉर्टेंट डाउनलोड्स है और फिर यूनिवर्सिटीज़ है। ये वो यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि इस साल CUET के बेसिस पे एडमिशन देने वाली है। हालाँकि अभी इसके अंदर सारी यूनिवर्सिटीज़ जो है वो ऐड नहीं हुई है। आपको पता है कि वेबसाइट पे अभी काम चल ही रहा है। इनफैक्ट जो यूनिवर्सिटीज़ इसके अंदर पहले शो हो रही थी वो यूनिवर्सिटीज़ अभी शो भी नहीं हो रही है, धीरे धीरे वो हो जाएगी। इसीलिए मैं आप लोगों को पहले भी कह रहा था कि जो फॉर्म्स है CUET के जो फॉर्म्स है वो थोड़ा रुक कर भरना, एकदम से जल्दबाजी मत करना। अब इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं अगर किसी ने भर भी दिया है तो, पर थोड़ा सा रुक के भरना। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं मुझे सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा के अंदर जानना है कि भाई मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा के अंदर बीटेक इन सिविल इंजीनियरिंग करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मुझे मैथमेटिक्स और फिजिक्स की रिक्वायरमेंट है। ऐसे ही यहीं पे अगर मैं देखूँगा ना तो भाई यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी खैर अभी तो इन्होंने निकाल दी है, बट जब दिल्ली यूनिवर्सिटी थी तो आप फॉर एग्जांपल मान लेते ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का कॉलम होता तो मैं इस पर क्लिक करता। हर यूनिवर्सिटी के नीचे जो है किस कोर्स के अंदर आपको क्या रिक्वायरमेंट है, किस सब्जेक्ट की, वो आपको दिया हुआ है। जैसे कि अगर आप मेजर इन एजुकेशन करना चाहते हो, ये जो भी यूनिवर्सिटी थी ये, उसके अंदर आपको जो इंग्लिश देना पड़ेगा सेक्शन वन ए से और जनरल टेस्ट देना पड़ेगा। तो मेरे भाई इस तरीके से आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। हालाँकि दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए जो अभी तो देखो दिल्ली यूनिवर्सिटी इसके अंदर ऐड इन्होंने नहीं किया है, आज या कल के अंदर वो भी हो जाएगी। लेकिन मैंने जो है जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का हमारा इंफॉर्मेशन बुलेटिन है वो आपको कहाँ पे मिल जाएगा? भाई admission dot U O D dot A C dot in. मैं कह रहा हूँ देखो वो हमारी एन टी ए की वेबसाइट पे तो अपडेट होगा ही होगा, लेकिन तब तक अगर आपके दिल को तसल्ली नहीं मिल रही है तो admission dot U O D dot A C dot in पर जाना, इनका इन्फॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पे जो देख रहे हो अंडर ग्रेजुएट एडमिशन, इसको क्लिक कर लेना, मैंने ऑलरेडी खोल के रखी हुई है। यहाँ पे जब आप नीचे आओगे तो हर कोर्स वाइज जो है सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है कि भाई अगर मान लो आपको बीए ऑनर्स अरेबिक करना है तो यहाँ पे जो Eligibility दी हुई है आप लोगों को उस चीज़ की भी कि भाई आपको जो है अरेबिक देना पड़ेगा लिस्ट ए से, ठीक है, और आपको लिस्ट बी से दो सब्जेक्ट मतलब दो डोमेन और देने पड़ेंगे, और उसके बाद एक सब्जेक्ट या तो वो लिस्ट बी वन से हो सकता है या फिर लिस्ट बी टू से हो सकता है। और दूसरा कॉम्बिनेशन भी नीचे आप लोगों को दिया हुआ है कि भाई या तो आप जो है एक लैंग्वेज दोगे लिस्ट ए से, ठीक है, उसके बाद दो सब्जेक्ट आप लिस्ट बी वन से दोगे, और उसके बाद जो है हमारा एक subject either list B one या फिर लिस्ट बी टू से दोगे। तो इस तरीके से अगर आप इस, इस इंफॉर्मेशन को देखोगे ना, इस बुलेटिन को देखोगे तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के सारे ही कोर्सेज की, मैं थोड़ा सा इसको नीचे भी लेके चलता हूँ। मान लो यहाँ पे अगर ये कौन सा कोर्स है, मुझे बीएससी ऑनर्स इलेक्ट्रॉनिक्स करना है, तो उसकी Eligibility ये दे रखी। इनफैक्ट कौन से कॉलेज के अंदर जो है वो कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल है वो तक भी यहाँ पे दी हुई है मेरे भाई। तो ये जो मैं वही कह रहा हूँ ना, घंटों घंटों की स्ट्रीम्स के अंदर आप बैठ रहे हो ना, अगर आप वेबसाइट के नाम ना एक, एक जगह पे एक पेज पे लिख लो exams dot N C dot A C dot in, ये एक वेबसाइट होगी जिसके अंदर हमें CUET का सारा सामान मिलेगा। और दिल्ली यूनिवर्सिटी का यहाँ पे आपको दे रखा है admission dot U O D dot A C dot in, अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेना है तो भाई इस तरीके से आप हर कोर्स की Eligibility देख सकते हो। आपको किसी से पूछने की, किसी से जानने की, घंटों लाइव स्ट्रीम में बैठने की ज़रूरत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, to the point cut to cut बात करेंगे। कभी भी आपको लंबे लंबे वीडियोस देख के ना आपका समय वेस्ट करूंगा, ना ही मेरे पास इतना समय होने वाला है। तो भाई आप लोगों के बोर्ड चल रहे हैं, कम इन्फॉर्मेशन के अंदर मैक्सिमम आउटपुट निकालना है। कम इन्फॉर्मेशन से मेरा मतलब है टू द पॉइंट इन्फॉर्मेशन से, फालतू की इन्फॉर्मेशन अगर लोगे तो जहां गलतियां नहीं भी होनी होती वहां भी गलतियां हो जाती है। आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी ही बेस्ट ऑथेंटिक जेन्युइन वीडियोस हमेशा आप लोगों के लिए बनाता रहूंगा। मिलता है ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाजत। Till then bye and take care.